हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सी ए टी लिमिटेड पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिल रही है। गिरावट का रीजन ओनली क्वार्टर फोर के रिजल्ट नहीं है, और भी ऐसे पॉइंट है जिसकी वजह से आपको गिरावट देखने को मिल रही है। समझते हैं कि कौन-कौन से ऐसे पॉइंट है जिसकी वजह से स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिल रही है और आने वाले टाइम में क्या कुछ इसके सपोर्ट और टारगेट रहने वाले हैं और कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिलने वाला है, डिटेल से समझेंगे। उससे पहले फ्रेंड्स, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करते हो, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लो ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। सबसे पहले तो एक बार हम ये समझते हैं इनके क्वार्टर फोर के रिजल्ट कैसे आए। देखो, क्वार्टर फोर के रिजल्ट अच्छे नहीं आए हैं। इनका प्रॉफिट जो है ईयर टू ईयर ना डाउन हो के आया है, गिर के आया है, जिस वजह से आपको आज इतनी बड़ी मतलब गिरावट देखने को मिल रही है। साथ ही में एक दो पॉइंट जो मैं कह रही हूँ वो मैं आपको बताती हूँ। यहाँ पे जो बायर्स हैं उनका मानना है कि भाई जो रबड़ की कीमत है ना वो बढ़ गई है और जो कंपनी है, कंपनी ने अपने प्रोडक्ट्स के प्राइस भी बढ़ा दिए हैं। प्रोडक्ट्स के प्राइस बढ़ाने पे क्या होगा, उसकी जो सेल्स है उस पर इम्पैक्ट आपको देखने को मिल सकता है। यहीं पे जो टायर की जो सबसे बड़ी कंपनी है ना एम आर एफ, आप सभी को पता ही होगी कि भाई जाना माना ब्रांड है, उसने अपने जो प्रोडक्ट है उसकी कीमत नहीं बढ़ाई। देखो, इन्होंने कीमत बढ़ा दी और उन्होंने कीमत नहीं बढ़ाई है, जिसके मतलब सबसे बड़ी कंपनी है, बेस्ट कंपनी है, वो प्राइस नहीं बढ़ा रही है, लेकिन ये कंपनी बढ़ा रही है, कहीं ना कहीं सेल पे तो काफ़ी इम्पैक्ट आपको देखने को मिलेगा। तो इस वजह से भी आपको स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है। यहाँ यहीं पे जो इसका मार्जिन है लगातार पाँच साल से लगातार एक ही दायरे में घूम रहा है, मार्जिन बढ़ ही नहीं रहा है। मार्जिन नहीं बढ़ेगा तो कैसे मतलब प्रॉफिट आएगा, तो कैसे ये स्टॉक भी अपसाइड जाएगा। तो यही कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से स्टॉक में आपको कंटिन्यू गिरावट देखने को मिल रही है और आज क्वार्टर फोर के रिजल्ट की वजह से इतनी बड़ी गिरावट आपको देखने को मिली है। अब जानते हैं कि क्या कुछ इसमें लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं और कहाँ पे मतलब ये स्टॉक सपोर्ट ले सकता है। देखो, हो सकता है कि एक दो दिन और इसमें प्रेशर आपको देखने को मिल जाए, लेकिन यहीं पे अगर हम बात करें इसके सपोर्ट की, आज आपने कैंडल का बिहेवियर देखा होगा, यहीं से जो ये हमारा लो है जो कि है ट्वेंटी थ्री हंड्रेड फिफ्टी टू, यहीं से सपोर्ट लेके हल्की सी रिकवरी यहाँ पे दिखाई है, आपको नजर आ रही होगी। यहाँ पे पहले के भी मैं आपको दिखा दूँ, आप देख सकते हो ये यहाँ पे कितने टाइम यहाँ पे सपोर्ट लिया था, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पे आज इसने सपोर्ट लिया। अगर ये कल इसका ब्रेकडाउन कर देती है तो फिर ये नीचे के लेवल आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा होगा, ये लेवल जो कि है ट्वेंटी हंड्रेड फिफ्टी फोर का, ट्वेंटी हंड्रेड फिफ्टी फोर का, इस लेवल तक जाती हुई नजर आएगी। इस लेवल में बहुत दिन तक ये ट्रेड करेगी। जो ये मैंने जोन बना रखे ना, स्पॉट जोन, यहाँ पे अगर आप देखोगे तो देखो कितने दिन तक यहीं पे थी ये। अगर यहीं पे सपोर्ट ले लेती है तो यहाँ से एक डिप अच्छा आपको स्टॉक में मिल गया है। एवरेजिंग का भी यहाँ पे कुछ हो सकता है और साथ ही में फ्रेश बाइंग भी इस लेवल में हो सकती है और अच्छे रिटर्न मिलने के चांस रह जाएंगे। वैसे फ्रेंड्स आप सभी को मैंने बता दिया कि कौन-कौन से पॉइंट की वजह से स्टॉक में डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है। ये थी मेरी एनालाइज। आपका क्या कहना है इस स्टॉक के बारे में comment करके ज़रूर बताना। और फ्रेंड्स ऊपर के जो रेजिस्टेंस है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। कल के लिए इसका जो रेजिस्टेंस रहने वाला है वो 2527 का रहने वाला, अगर अप साइड के मूवमेंट हमें देखने को मिला तो। साथ ही में हमारी ये ट्रेंड लाइन भी इसका रेजिस्टेंस रहने वाली है। तो फ्रेंड्स ये थी आज की वीडियो, मिलते हैं अपनी कल की वीडियो में। और मैं आपको बता दूं इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती हूं कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।